Hello everyone, I am Nidhi Kaithal. First G K question है, मानव इतिहास का प्रारंभिक काल क्या कहलाता था? आपका आंसर है पूरा पाषाण काल। मानव इतिहास का प्रारंभिक काल पूरा पाषाण काल कहलाता था। आइए जानते हैं पूरा पाषाण काल के बारे में। पूरा पाषाण काल प्रागैतिहासिक युग का वह समय है जब मानव ने पत्थर के औजार बनाना सबसे पहले आरंभ किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में मानव के सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं? आपका आंसर है हथनौरा से। भारत में मानव के सर्वप्रथम साक्ष्य हथनौरा से प्राप्त हुए हैं। पुरातत्ववेत्ताओं के अनुसार हथनौरा में नर्मदा घाटी पर मानव के सर्वप्रथम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। दुनिया में नर्मदा नदी को सबसे प्राचीन नदी माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव ने सबसे पहले किस धातु का उपयोग किया था? आपका आंसर है तांबे का। तांबे का प्रयोग सबसे पहले मनुष्य ने दस हजार साल पहले किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे ऊंचा विश्व शांति स्तूप बिहार में कहाँ पर स्थित है? आपका आंसर है राजगीर में। राजगीर में। विश्व का सबसे ऊंचा कहा जाने वाला विश्व शांति स्तूप बिहार में राजगीर में स्थित है। इस शांति स्तूप की आधारशिला उन्नीस सौ उनहत्तर नाइनटीन सिक्सटी नाइन में रखी गई थी, लेकिन 1978 में बनकर यह तैयार हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया के ज्योतिपुंज यानी लाइट ऑफ एशिया के नाम से किसे जाना जाता है? आपका आंसर है गौतम बुद्ध को। बौद्ध धर्म के संस्थापक महात्मा बुद्ध को एशिया के ज्योतिपुंज यानी लाइट ऑफ एशिया के नाम से जाना जाता है। बौद्ध धर्म दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा धर्म माना जाता है। महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम या उनका वास्तविक नाम सिद्धार्थ था। Thanks for watching friends. अगर वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें। Thank you so much. All the best.